हारुफिक्स सैमसंग M0 One Core एर स्पीकर नोट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तिकराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर एर स्पीकर नो तो आप इस वीडियो को आप देखें आपको यहाँ पर दोस्तों हाड़्वेर के रिलेटेड प्रॉब्लेम होसकते हैं ठीक है उसके वज़से से आपके स्पीकर काम नहीं कर रहें और दोस्तों यहाँ पर इतना है नहीं जो जिसके साथ भी आप बात करें उसका अगर खराब है तो भी आपको वोईस सुनाई नहीं देगा ठीक है तो उसके लिए आपको कॉन्फर्म करने के लिए किसी भी दूसरे नंबर पर या फिर दूसरे मोबाइल पर कॉल करके देखे अगर आपने बहुत सारे इसे डिवाइस में कॉल करके देखा जहां पर यह स्पीकर उनका जो माइक्रोफन है काम कर रहा है सिर्फ आपके एर स्पीकर में प्रॉब्लम है तो फिर दोस्तों सॉलुशन आपके मोबाइल पर ही करना होगा ठीक है लेकिन दोस्तों कई बर क्या होते हमा आपके जो एर स्पीकर है वो खारब है या नहीं है अगर यहाँ पर प्रॉब्लम दे रहा है तो आप इस वीडियो को अंतक जरू देख लेना वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें बेल आइक नहीं को इजेक करें इंसर्ट करें ठीक है इसे नेट्रोग आपका यहाँ पर अच्छा हो जाएगा तो सीम कार्ट को बाहर पर निकाल के आपको दुबारा से उसको अच्छे तरह के से प्लेस करना है क्योंकि दोस्तों कई वर उसके वज़े से प्रॉब्लम आते तो आप य को सिर्टी से नेटरोक सेटिंग पर क्लिक करके However लिए सेटिंग पर दबा देना हैं और मुबाईल правu डेकर कर देना है उसके बाद दोस्तों को आपको जाना है Apps पर Apps पर जाके दोस्तों आपको Select करना है Phone Service ठीक है तो आपको उसके लिए थोड़ा सा नीचे में Scroll down करते हुए जाना है तो Phone Service पर जाए Storage Option ओपेन करें Clear Data पर क्लिक करके OK कर देना है Data Clear करना है और Permission पर जाके सारे Permissions Allow कर देना है तो सारे Permissions Allow करने के बाद दोस्तों आप जो है अपने Device को Restart करें Call Place करने के कोशिश कीजिए Check कीजिए दोस्तों आपका Problem Solve हो चुका होगा ठीक है अगर Problem Solve हो जाता है ठीक है अगर आपको अभी वे Problem आ रहा है तो एक Final Solution करके देखें अपना Software को Update करें Software Update करने के बाद दोस्तों आपका Problem Definitely Solve हो जागा अगर Hardware के Related कुछ भी Problem नहीं है तो Software Update करने के बाद 100% Problem Fix हो जाते है ठीक है और दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं अगर आपका जो Problem है Software Update करने के बाद भी Fix नहीं होते हैं अब तो फिर दोस्तों Hardware का Issue होगा तो आप दोस्तों कुछ दिन के लिए Airphone भी यूज़ कर सकते हैं या फिर स्पीकर पर कनेक करकी भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन दोस्तों अगर Hardware के Related Problem है तो आपने आप तो Fix नहीं होगा तो किसी भी Technician के पास जाके आपको Repair करना है ठीक है यहाँ पर Technician के पास जा सकते या फिर Service Center पर जा सकते तो वहाँ पर जाके यह दोस्तों आपका Problems सौफ होगा ठीक है क्योंकि दोस्तों इसको जो है Repair करना पड़ेगा उसके बाद जाके आपको Voice सुनाई देगा आपका Ear Speaker काम करेगा उमीद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो पसने होगा Thanks for watching